नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है CHARCHAA में। दोस्तों, भोजपुरी म्यूजिक इंडस्ट्री में अपने आप को कहने वाले बहुत से स्टार हैं, कथा कथित कि मैं फलनवा स्टार हूं, ढेकनवा स्टार हूं, लेकिन आज के टाइम पे अगर मैं देखूं और मैं मानूं तो Ankush Raja बहुत बड़े स्टार हैं। जी हां दोस्तों, जो समाज को साथ में लेके चले, जो गांव को साथ में लेके चले, जो अपने संस्कार को साथ में लेके चले, वही स्टार है। बड़ा नेम, बड़ा फेम, बड़ी गाड़ी, बड़ा बंगला से स्टार नहीं होता, जो दिल पे राज करे वही स्टार कहलाता है। और आज के टाइम पे Ankush Raja को भोजपुरी म्यूजिक इंडस्ट्री में मां बहन की गालियां बहुत कम देते होंगे लोग, मुझे लगता है कि दो परसेंट लोग देते होंगे, वो भी अपने फायदे के लिए, क्योंकि Ankush Raja जो भी गाने लाते हैं, जो भी फिल्म ला रहे हैं, उनकी प्रशंसा बिना किए आप रह ही नहीं सकते हैं। जैसा कि आप जानते हैं, हमारे भोजपुरी म्यूजिक इंडस्ट्री की बहुत ही बड़ी विडंबना है। अगर आप किसी जाति पे गाएंगे, आप किसी व्यक्ति विशेष पे गाएंगे, किसी समुदाय पे गाएंगे, या फिर गंदे फुहर वर्ड यूज करेंगे, या अपने गानों में अश्लीलता परोसेंगे, गंदे दृश्य दिखाएंगे, तो आप बहुत जल्दी पॉपुलर हो जाएंगे। भले ही आपकी छवि समाज में नकारात्मक जाए, लेकिन आपकी छवि एक बन जाएगी और उसके माध्यम से आपको बड़ी-बड़ी फिल्में भी मिल जाएंगी। हाँ जी, ऐसा हो रहा है। आप जितनी माँ बहन की गाली सुनेंगे, आपको उतनी अच्छी अच्छी फिल्में मिलेंगी और आप पॉपुलर हो जाएंगे। यही चल रहा है आजकल भोजपुरी में। लेकिन Ankush Raja एक ऐसा नाम है जो हमेशा से समाज को साथ में लेके चल रहे हैं। दोस्तों, आज मैं Ankush Raja के एक ऐसे गाने के बारे में बात करने जा रहा हूं जो आज रिलीज हुआ है। उस गाने को अगर आप एक बार देख लेंगे तो आपके आंखों से अश्रु निकल जाएंगे, आंसू निकल जाएंगे, आप रोने लगेंगे। और आप जितने मिनट का गाना है उतने मिनट आपको लगेगा ही नहीं, जहां बैठे हो वहां भूल जाओगे, किसके साथ हो, क्या खा रहे हो, क्या पढ़ रहे हो। वो गाना आपको इतना अट्रैक्ट कर लेगा अपनी तरफ, कहा, अगर कहा जाए तो आकर्षित कर लेगा कि आप अपनी सुध-बुध खो देंगे। मैंने भी अभी आप गाना देखा, बहुत ही बढ़िया गाना है। यह एक सामाजिक चेतना है और बड़े-बड़े स्टारों को कथाकथित जो अपने आप को कहते हैं उन्हें भी Ankush Raja से सीखना चाहिए और ऐसे भी गाने गाने चाहिए। लड़कियों के ऊपर गाने गा रहे हो, उल्टा सीधा गाने गा रहे हो, लव गा रहे हो, सैड गा रहे हो, या डीजे गा रहे हो, लोकगीत, चैता, होली जो भी गा रहे हो, लेकिन जरा समाज के बारे में भी सोचो। आप स्टार बन चुके हो, आपकी बातें लोग सुनते हैं। अगर आप ऐसे गाने गाएंगे तो समाज में एक मैसेज जाएगा। और खास तौर में हमारे यूपी बिहार में अभी भी दहेज के कारण ना जाने कितनी हमारी बहनें हर साल अपनी जानें दे रही हैं, हर साल क्या हर दिन जाने जा रही हैं। सबसे पहले आपको इंफॉर्मेशन दे दूं, जो Ankush Raja का आज गाना आया है, आप जैसा कि अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं दोस्तों, यह गाना रिलीज हुआ है डीआरएस म्यूजिक से और यह गाना लिखा है गौतम रॉय ने। बहुत ही बढ़िया गाना लिखा हुआ है और Ankush Raja ने वैसे ही इसे गाया भी है। गाने का नाम है Dahej Karanwa Gail Betiya Ke Janawa। बहुत ही बढ़िया गाना है और इसमें म्यूजिक दिया है, आप सभी जानते हैं इनको, इनका नाम है अविनाश झा घुंगरू जी। बहुत ही फेमस म्यूजिक डायरेक्टर हैं भोजपुरी इंडस्ट्री में और इस वीडियो को जिन्होंने फिल्माया है उन्हें भी आप जानते हैं, इनका नाम है ravi pandit जी।
बहुत ही कम दिनों में बहुत ही बड़ा अपना नाम भोजपुरी इंडस्ट्री में इन्होंने बना लिया है और इस गाने में काम किया है Shilpi Raghwani ने, बहुत ही बढ़िया इमोशन दिखाया है। और इनके साथ में शिवहरि फौजी जी ने, प्रभा जी ने, मंटू यादव जी ने, बहुत सारे और भी आर्टिस्ट हैं, सबने काम किया है और सबने बहुत ही बढ़िया अभिनय किया है, बहुत ही बढ़िया काम किया है। अगर आप एक बार यह गाना देखेंगे तो आपको लगेगा कि ये क्या हमारे भोजपुरी के लोग हैं, हमारे भोजपुरी में ऐसे गाने अभी आ रहे हैं, आपकी भी आंखें फटी की फटी रह जाएंगी। मैं शब्दों से बयां नहीं कर सकता, जल्दी जल्दी मैं आपको अपडेट दे रहा हूं। मुझे भी थोड़ा काम था, लेकिन मैंने देखा यह गाना तो मुझसे रहा नहीं गया, मुझे लगा यह गाना आपके सामने आना चाहिए, क्योंकि अगर हम बुराई को दिखाते हैं भोजपुरी में तो हमें अच्छाई को भी दिखाना चाहिए और ये बहुत ही बढ़िया गाना है। ऐसे गानों को अवार्ड मिलना चाहिए, जैसे फिल्मों के अवार्ड फंक्शन होते हैं, एल्बम के भी होने चाहिए और इस गाने को तो प्रथम पुरस्कार मिलना चाहिए। आप लोग क्या कहते हैं कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर करें और प्लीज हाथ जोड़कर रिक्वेस्ट करता हूं, Ankush Raja मेरे कोई रिश्तेदार नहीं है, ना ही ravi pandit मेरे भाई लगते हैं, ना ही अविनाश झा घुंघरू मेरे मौसा लगते हैं, ना ही कंपनी वाला मेरा कोई सगेदार है, लेकिन प्लीज यह गाना जरूर देखिए, यह हमारे समाज का आईना है। गाना एक बार गाना जरूर देखिए, मेरे कहने पे देखिए, मेरा कोई बेनिफिट नहीं है, आप नहीं भी देखेंगे तो ही मेरा कुछ नहीं जाएगा, लेकिन प्लीज ऐसे गानों को अगर आप बढ़ावा देंगे तो बहुत मजा आएगा। जितने भी एक्टर हैं इस गाने में, आप सभी को सैल्यूट है, खासतौर में ravi pandit जी, आपने बहुत बढ़िया काम करा यार, कहाँ छुपे थे नगीना मेरे भाई। किसी दिन अगर मुलाकात होगी तो आपका इंटरव्यू जरूर करूंगा। धन्यवाद।